Hello friends, my name is Hemant. आज हम SSC CHSL 2019 का अप्रैल 14 तारीख का फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर करेंगे, जो अभी अक्टूबर में 2020 में एग्जाम हुआ था। तो पहला क्वेश्चन है, दो स्पर्श रेखाएं एपी और AQ एक बाहरी बिंदु ए से ओ केंद्र वाले वृत्त पर खींची जाती हैं, जहां बिंदु P और Q वृत्त पर स्थित है। PAQ आपको 70 डिग्री दिया है, तो AOP का मान ज्ञात करना है। ठीक है, तो ये आपका वृत्त है और ये आपकी दो स्पर्श रेखाएं हैं, ये आपका ए बिंदु है, ये आपका P है और ये आपका Q है। तो ये आपका सेंटर हो गया, सेंटर, और ये आपको कितना डिग्री दिया है, 70 डिग्री दिया है। तो आपको पता है अगर सेंटर से आपने स्पर्श रेखा पर कोई लाइन डाली है तो 90 डिग्री का कोण बनाती है, 90 हो गया, ये 90 हो गया, यानी कि ये 180 हो जाएगा। तो ए और जो ओ है इनका सम भी 180 होगा, तो ये 70 है, तो ये आपका कितना हो जाएगा, 110 हो जाएगा। और आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है AOP, यानी कि AOP ये एंगल निकालना है, 110 है तो ये कितना हो जाएगा, आधा हो जाता है 55, आपका थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया यदि 10% की छूट के बाद किसी पुस्तक का क्रय मूल्य 486 है तो पुस्तक का अंकित मूल्य ज्ञात करें। ठीक है, तो क्रय मूल्य 10% की छूट दे रहे हैं, यानी कि 10% को हम 1/10 लिख सकते हैं। ठीक है, तो 10% की छूट दे रहे हैं, यानी कि 10 पर 1 की छूट दे रहे हैं, तो 10 पर 1 की छूट दे रहे हैं, 9 में बेच रहे हैं, यानी कि और 9 की वैल्यू आपको 486 दी गई है, तो 1 की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, नौ पंचे पैंतालीस, नौ पंचे पैंतालीस तीन, नौ चौको छत्तीस, एक की वैल्यू चौवन, तो 10 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 540, आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि 12 पेन का क्रय मूल्य 8 पेन के बिक्री मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत, यानी कि 12 का सीपी आपका कितने के बराबर है, 8 एसपी के बराबर है। तो यहाँ से सीपी अपॉन एसपी कितना आ जाएगा, आठ बट्टे बारह हो जाएगा। तो आपको प्रॉफिट कितना है, लाभ प्रतिशत निकालना है, तो प्रॉफिट आपको कितने का हो रहा है, प्लस चार का, तो चार का प्रॉफिट 8 पे, तो आपका कितना परसेंट हो गया, आपका 50% हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किसी समबाहु त्रिभुज में प्रत्येक बहिष्कोण का मान क्या होगा। ठीक है, ये आपका समबाहु त्रिभुज हो गया, ये आपका 60 है, तो बहिष्कोण कितना हो जाएगा, ये पूरा 180 होता है। ठीक है, स्ट्रेट लाइन है, तो ये 60 है, तो ये कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक्स वाई का रेशियो आपको दिया है three ratio two, x plus y आपको 90 दिया गया है, seven x minus y x plus y का अनुपात क्या होगा, तो यहाँ पे हमें इसकी जरूरत नहीं है, तो सीधे पुट कर लेंगे। तो यहाँ से आपका कितना हो जाएगा, सेवन एक्स माइनस वाई कितना हो जाएगा, थ्री माइनस टू वन हो जाएगा, और तीन दो पाँच, तो सेवन रेशियो फाइव हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है समीकरण three x square plus five x minus two equal to zero के लिए एक्स का मान क्या होगा, तो इसका फैक्टर एक्स के मान बताने, तो ये आपका कितना हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, तो इसके तीन दूनी छः प्लस सिक्स एक्स Minus one x minus two हो जाएगा इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से आप थ्री कॉमन लेंगे, थ्री एक्स, तो ये एक्स प्लस टू होगा, और यहाँ से माइनस वन लेंगे तो ये एक्स प्लस टू होगा। तो यहाँ से आपके फैक्टर क्या आ जाएंगे, थ्री एक्स माइनस वन आ जाएगा और ये आपका एक्स प्लस टू आ जाएगा। तो यहाँ से आपके एक्स की वैल्यू माइनस टू और यहाँ से आपकी एक्स की वैल्यू वन अपॉन थ्री आ जाएगी। कौन से ऑप्शन में, सेकेंड ऑप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक घनाभ की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः दस परसेंट दस परसेंट और बीस परसेंट बढ़ा दी जाती है और इसकी ऊंचाई को बीस परसेंट तक कम कर दिया जाता है, तो घनाभ के आयतन में प्रतिशत वृद्धि। तो आयतन क्या होता है, L into B into H होता है। तो यहाँ पे हम फ्रैक्शन से कर लेंगे, दस परसेंट को हम मान लेते हैं एक बट्टे दस होता है, तो यानी कि आपका लंबाई जो है दस से इलेवन की गई, दस से ग्यारह की गई, और बीस परसेंट को हम एक बट्टे पाँच लिख सकते हैं, बढ़ाई है तो पाँच से छः की गई है, और बीस परसेंट कम की है तो पाँच से आपका चार की गई है। तो यहाँ हमारा आयतन क्या आ जाएगा पहले केस में, यहाँ से आप कैंसिल कर सकते हैं रेशियो को, ठीक है, दो दूनी चार, दो पंचे दस, यहाँ पे आपका एक सौ पच्चीस आयतन आ जाएगा पहले केस में, और यहाँ से आपका ग्यारह छक्का छियासठ और छियासठ दूनी एक सौ बत्तीस। तो आप देखेंगे दूसरे केस में आपका एक सौ बत्तीस आ रहा है। तो यहाँ से आप देखेंगे कितने परसेंट की वृद्धि हुई है, तो आप कहेंगे पाँच दो सात परसेंट की वृद्धि हुई है एक सौ पच्चीस पे, तो कितने की वृद्धि होगी, पच्चीस चक्कू सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चक्कू सौ, सत चक्कू अट्ठाईस बट्टे पाँच, तो पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच सही तीन बट्टे पाँच परसेंट की वृद्धि हुई है। ये आपका फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। दूसरा इसको हम ऐसे भी कर सकते थे, सक्सेसिव हमें पता है कि यहाँ पे सक्सेसिव इंक्रीज डिक्रीज होता है, तो मान लेते हैं हम सौ था तो सौ से दस परसेंट की वृद्धि हुई तो एक सौ दस होता, और एक सौ दस से बीस परसेंट की वृद्धि हुई तो बाईस, बीस परसेंट कितना होता है बाईस होता है, तो एक सौ बत्तीस होता, और उसके बाद आपका इसकी ऊंचाई बीस परसेंट तक कम की कर दी गई, तो यानी कि छब्बीस दशमलव चार कम की होती, तो ये आपका कितना हो जाता है यहाँ से छब्बीस दशमलव चार कम करते यानी कि बीस परसेंट, तो ये आपका एक सौ पाँच दशमलव छः हो जाता। तो पाँच दशमलव छः की वृद्धि हो रही है, यहाँ से भी दिख रहा है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा, कैसे भी कर सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेक और टेन थीटा समीकरण सिक्स रूट सिक्स से x square minus k x plus root six equal to zero के मूल हैं, तो के का मान ज्ञात कीजिए। तो ये आपको रूट दिए गए हैं इस इक्वेशन के। तो यहाँ पे आपको पता है अगर आपकी equation a x square plus b x plus c होती है तो आपका प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होता है आपका, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होता है यानी कि मूल क्या होता है उनका मल्टीप्लाई, तो आप कह कहेंगे प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होता है आपका, रूट आपका सी अपॉन ए होता है, ठीक है, इस इक्वेशन को देख के। तो यहाँ पे हमारे प्रोडक्ट सेक थीटा और साइन थीटा है, तो हम यहाँ पे रखते हैं product of root sec theta into sine theta साइन थीटा करेंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा सी अपॉन ए। तो यहाँ से आपका सी कितना है आपका, यहाँ देखिए हम इस इक्वेशन से कंपेरिजन करेंगे, सी रूट सिक्स है और अपॉन ए भी आपका सी अपॉन ए होता है, तो ए भी आपका रूट सिक्स है। तो यहाँ से सेक थीटा को हम वन अपॉन कॉस थीटा लिख सकते हैं, ये आपका टेन थीटा हो जाएगा और टेन थीटा इक्वल टू यहाँ से कितना आ जाएगा वन, तो थीटा की वैल्यू यहाँ से फोर्टी फाइव आ जाएगी, ठीक है। और दूसरा आपको पता है सम ऑफ रूट क्या होता है, सम ऑफ रूट आपका होता है माइनस बी अपॉन ए, ठीक है। ये इक्वेशन होती है तो माइनस बी अपॉन ए, इसका कंपेरिजन यहाँ करेंगे तो सम ऑफ रूट यानी कि sec theta plus sine theta equal to आपका कितना हो जाएगा माइनस बी अपॉन ए। तो बी आपका कितना है माइनस के है, तो ये प्लस का के हो जाएगा और ए आपका रूट सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू फोर्टी फाइव रखेंगे, सेक फोर्टी फाइव आपका रूट टू होता है प्लस साइन फोर्टी फाइव आपका one upon root two equal to आपका के अपॉन रूट सिक्स आ जाएगा। इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करके आपका क्या आ जाएगा, ये आपका two three three upon root six upon root two आ जाएगा इक्वल टू के की वैल्यू। फिर रूट टू से यहाँ रूट टू से यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन बट्टे दो ये आपका four root three two into root three हो जाएगा, टू से टू कैंसिल होगा तो थ्री रूट थ्री आ जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका नौ से विभाज्य उन्नीस पाँच सौ छियानबे की दो निकटतम संख्याएं कौन सी है। तो सबसे पहले आप इसकी निकटतम संख्या देखें, उसे देखें नौ से विभाज्य है नहीं। नौ से विभाज्य होने के लिए आपको पता है कि इनके अंकों का सम जो होना चाहिए नौ से विभाज्य होना चाहिए, ठीक है। तो हम देखें नौ सौ उन्नीस पाँच सौ छियानबे के नज़दीक जो संख्या आपकी ये है, ठीक है, उन्नीस पाँच सौ तिरानबे, ठीक है, सबसे नज़दीक यही है, इसे चेक कर लेते हैं। तो ये नौ से डिविजिबल है, नौ से ये है और आपका नौ एट कैंसिल हो गया, पाँच तीन आठ एक नौ, तो ये आपका डिविजिबल है। तो इसको भी देख लेते हैं, इसको देखेंगे तो निकटतम संख्याएं निकालनी है, तो यहाँ पे देखेंगे ये डिविजिबल है छः दो आठ एक नौ, तो आंसर आपका ये हो जाएगा नौ से ये संख्या निकटतम संख्या जो डिविजिबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई नाव धारा के विपरीत दिशा में बारह सॉरी दिशा में पंद्रह किलोमीटर की दूरी पाँच घंटे में और धारा की दिशा में बयालीस किलोमीटर की दूरी छः घंटे में तय करती है तो किलोमीटर प्रति घंटे में धारा प्रवाह की चाल ज्ञात कीजिए। तो धारा की विपरीत दिशा में पंद्रह किलोमीटर पाँच घंटे में, यानी कि आपका B minus W up stream आपको कितना दिया है, ये आपकी बोट की है, ना, नाव की चाल है, और W जो है धारा की है, ठीक है। तो B माइनस डब्ल्यू आपको पंद्रह किलोमीटर यानी कि स्पीड कितनी आ जाएगी पंद्रह बट्टे पाँच, पंद्रह पॉइंट पाँच करेंगे तो आपकी तीन किलोमीटर आ जाएगी, तीन किलोमीटर प्रति घंटे आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ से B प्लस डब्ल्यू कितना आ जाएगा आपका छः सत्ते बयालीस, ठीक है, बयालीस बट्टे छः सात किलोमीटर पर आवर आ जाएगी। तो यहाँ से हमें क्या निकालना है, धारा प्रवाह की चाल, तो माइनस माइनस कर लेते हैं तो ये बी कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस टू डब्ल्यू आ जाएगा, और यहाँ से माइनस सेवन में से तीन जाएगा तो माइनस चार, माइनस से माइनस कैंसिल, और डब्ल्यू की वैल्यू आपसे दो दूनी चार, दो किलोमीटर प्रति घंटे आ जाएगी, थर्ड ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पाँच परसेंट वार्षिक दर से चार हज़ार पर चक्रवृद्धि ब्याज छः सौ तीस दशमलव पचास होता है तो समय अवधि की गणना करें। तो पाँच परसेंट का मतलब क्या हो गया, तो पाँच परसेंट अगर आप निकालेंगे तो आप देखेंगे चार हज़ार का पाँच परसेंट निकालेंगे तो दस परसेंट आपका चार सौ होता है, दो सौ, तो दो सौ आपका होता है। तो आप देखेंगे दो सौ, दो सौ एक साल में आपको ब्याज मिल रहा है तो तीन साल में आपको छः सौ मिलेगा, यानी कि आपका दो और डेढ़ तो होगा नहीं। तो आप यहाँ पे पाँच परसेंट से आप निकाल के देख लीजिए, चार हज़ार का पहले साल में आप अगर पाँच परसेंट निकालेंगे तो आपको दो सौ मिलेगा, सेकेंड साल में आप निकालेंगे यहाँ भी दो सौ मिलेगा, और थर्ड साल में आप निकालेंगे यहाँ भी दो सौ मिलेगा। फिर दो सौ का आपको चक्रवृद्धि ब्याज है यहाँ पे निकालेंगे तो यहाँ पे आपको दो सौ का पाँच परसेंट कितना मिलेगा, दस परसेंट बीस और पाँच परसेंट दस, तो सेम यहाँ पे आपका इस दो सौ का, ठीक है, थर्ड साल में इस दो सौ का भी मिलेगा आपको दस और इसका भी दस मिलेगा, और इसका आपको कितना मिलेगा एक पॉइंट फाइव। तो आप देखेंगे अगर आप देख रहे हैं तो तीन साल में आपको छः सौ तीस दशमलव पाँच मिल जा रहा है। तो एक तरीका आपका यह है छः सौ तीस दशमलव पाँच आपको तीन साल में मिल जा रहा है ब्याज, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, तीन ईयर हो जाएगा। और दूसरा तरीका यह है कि आप रेशियो निकाल के भी कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि आपको चार हज़ार मिल रहा है और उसके बाद जो आपको टोटल आपको मिश्रधन मिल रहा है वो चार हज़ार छः सौ तीस दशमलव पाँच मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से इसको रेशियो बना के भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, इसे कैंसिल करके तो यहाँ आपका ये चार हज़ार हो जाएगा, फिर इसे आप चालीस हज़ार हो जाएगा, और इसे आप कैंसिल करके यहाँ से रेशियो बना के भी इसे कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, यदि cos x cos x equal to चौबीस बट्टे पच्चीस है तो cot x plus cosec x का मान ज्ञात करें। तो cos x चौबीस बट्टे पच्चीस है तो सीधे सीधे आपको पता है यहाँ पे, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं चौबीस पच्चीस और सात जो होता है ये आपका किसका किसका पाइथागोरस ट्रिक होती है। तो यहाँ पे आपको ये आपको चौबीस चौबीस पच्चीस दिया है, तो ये आपका कितना हो जाएगा, कॉस एक्स इक्वल टू कितना होता है, आधार बट्टे कर्ण, ये चौबीस है ये पच्चीस है तो ये आपका सात हो जाएगा। तो कॉट एक्स निकालना, यहाँ पे हम इसको cos x upon sine x लिख सकते हैं, sine x plus one upon cosec x को वन अपॉन साइन एक्स लिख सकते हैं। तो यहाँ से आपका कितना आ जाएगा, cos x plus one upon sine x आ जाएगा। तो कॉस एक्स की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, चौबीस बट्टे पच्चीस दी गई है, चौबीस बट्टे पच्चीस प्लस वन हो जाएगा और अपॉन में साइन एक्स आपको कितना आ जाएगा, साइन एक्स सात बट्टे पच्चीस आ जाएगा। तो यहाँ से आप देखेंगे तो चौबीस प्लस पच्चीस उनपचास बट्टे पच्चीस अपॉन सात बट्टे पच्चीस हो जाएगा। तो पच्चीस से पच्चीस कैंसिल हो जाएगा आपका, और ये आपका सात से सात सत्ते उनपचास, तो इसका आंसर आपका सात आ जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट है, यदि two x cube plus a x square plus b x minus two को टू एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू से विभाजित करने पर शेषफल क्रमशः सात और जीरो बचता है, तो ए और बी का मान क्रमशः क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप कह रहे हैं कि टू एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू से विभाजित करने पर शेषफल सात और जीरो बचता है, तो आपकी इक्वेशन क्या है, two x cube plus a x square plus b x minus two. तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अगर आपका x plus two से आप विभाजित कर रहे हैं तो ये इसका फैक्टर है, तो यहाँ पे अगर हम x plus two इक्वल टू जीरो। तो x plus x equal to minus two रखेंगे यहाँ पे तो ये जीरो आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जीरो बच रहा है तो इसका फैक्टर है तो यहाँ भी जीरो आना चाहिए। तो x की वैल्यू माइनस टू रख के इसे जीरो के बराबर लाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इसे जीरो के बराबर लाएंगे, माइनस टू रखेंगे तो यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा, माइनस एट होगा, माइनस सिक्सटीन होगा, प्लस माइनस टू फोर, ये आपका कितना हो जाएगा, फोर ए हो जाएगा, और ये आपका माइनस टू बी होगा, और ये आपका minus two equal to zero. तो यहाँ से आपका four a minus two b equal to आपका कितना आ जाएगा, माइनस अट्ठारह आ जाएगा, और यहाँ से आपका two a minus b equal to, sorry ये प्लस का अट्ठारह होगा, नौ आ जाएगा। तो एक इक्वेशन आपकी यहाँ से ये आ गई, और दूसरी इक्वेशन यहाँ पे कह रहा है कि टू एक्स माइनस थ्री, तो यहाँ पे अभी हम टू एक्स की वैल्यू अगर माइनस टू रख रहे थे तो इक्वल टू जीरो रख रहे थे, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, two x minus three equal to zero होगा, और एक्स की वैल्यू आप अगर तीन बट्टे दो रखेंगे तो आपका क्या आंसर आना चाहिए, सेवन आना चाहिए, क्योंकि आपका शेषफल कितना बच रहा है, सेवन बच रहा है। तो इस केस में जीरो बच रहा था, लेकिन आपको निकालने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पर भी इसे कर सकते हैं। यहाँ से आप ऑप्शन देख के यहाँ पे ए और बी की वैल्यू रखेंगे। अगर आप ए और बी की वैल्यू तीन और माइनस तीन रखते हैं तो ये आपका नाइन के बराबर आएगा, तीन दूनी छः माइनस तीन, ये प्लस का तीन हो जाएगा, नाइन आ गया। तो इसका आंसर थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। आप कोई भी ऑप्शन चेक करके देखें तो आपका नौ आना चाहिए, ठीक है, तो आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। यही इसका ईजी तरीका है जल्दी से, नहीं तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। X की वैल्यू तीन बट्टे दो इस इक्वेशन में रखें और यहाँ पर जीरो की जगह आपको सात रखना है, और तब देखेंगे a और a plus B की एक इक्वेशन और आ जाएगी, दोनों को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन एक्स इक्वल टू तीन बट्टे दो दिया है, यानी कि आप इसे sine x upon cos x equal to तीन बट्टे दो लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये निकालना है, यानी कि साइन एक्स आप साइन एक्स आपका क्या होता है, लंब बट्टे कर्ण होता है, और कॉस एक्स भी आपका आधार बट्टे कर्ण होता है। तो आपको कर्ण निकालने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, तो आप सीधे साइन एक्स और कॉस एक्स की वैल्यू रख सकते हैं। तो साइन एक्स की वैल्यू आप तीन रखेंगे तो तीन तिया नौ प्लस दो दूनी चार, और ये आपका कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ माइनस चार, तो नौ चार तेरह बट्टे पाँच हो जाएगा। नहीं तो आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं, कॉस एक्स से डिवाइड कर लीजिए इसे, तो ये आपका कितना आ जाएगा, three tan x plus two और three tan x minus two आ जाएगा। तो यहाँ पे टेन एक्स की वैल्यू तीन बट्टे दो रख के देखें तो यहाँ भी आपका तेरह बट्टे पाँच आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया, आपको एक बार ग्राफ दिया गया। बार ग्राफ में क्रमागत दो वर्षों 2017 और 2018 के दौरान चार विद्यालयों में दाखिल विद्यार्थियों की संख्या दर्शाई गई है। तो आपको निकालना क्या है, 2018 में सभी चार विद्यार्थियों में दाखिल होने वाले विद्यार्थियों की औसत संख्या। तो 2018 में आपके कौन से हैं, ठीक है, तो 2018 आपका ये है, तो 2018 में आपके ये चार हैं, तो इनका सम आपका कितना आ जाएगा, दस अस्सी आ जाएगा, और औसत कितना आ जाएगा, चार से डिवाइड कर लेंगे, चार दूनी आठ, अट्ठाईस, दो सौ सत्तर, तो ये आपका दो सौ सत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका छः साल पहले रवि और मोहन गोविंद की आयु का औसत बत्तीस वर्ष था, यानी कि छः साल पहले कह रहे हैं रवि, मोहन और गोविंद की आयु का बत्तीस वर्ष था। अगर अब श्याम उनके साथ जुड़ जाता है तो उन चारों की औसत आयु का छत्तीस वर्ष हो जाता है, तो श्याम की वर्तमान आयु, तो आप कहेंगे कि अगर वर्तमान में इनकी औसत आयु कितनी हो जाएगी, पहले बत्तीस थी तो छः और बढ़ जाएगी तो अड़तीस हो जाएगी इन तीनों की, ठीक है, तो अड़तीस गुणा तीन हो जाएगा। तो आप देखें आठ तिया चौबीस की चार, एक, तीन तिया नौ, नौ और दो ग्यारह, तो आप कहेंगे वर्तमान में इन तीनों की जो औसत जो आयु का सम होगा वो एक सौ चौदह होगा। लेकिन अब कह रहा है कि इस पे श्याम भी जुड़ गया, तो Ram plus Mohan plus ji plus Shyam जुड़ा तो औसत आयु कितनी होगी, छत्तीस होगी, तो यानी कि छत्तीस गुणा चार हो जाएगी। तो इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो छः चक्को चौबीस, चार दो, चार तिया बारह, दो चौवालीस, तो एक सौ चौवालीस होगी। तो अब देखिए, आप देखेंगे तो श्याम की आयु तो एक सौ चौवालीस में से एक सौ चौदह घटा देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, श्याम की आयु तीस साल आ जाएगी, ठीक है, तो ये आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, नेक्स्ट सिंप्लीफिकेशन का है, तो इसमें हम सबसे पहले छोटा ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे ये वाला, तो यहाँ दो पंचे दस, पाँच तिया पंद्रह, और ये आपका कितना हो जाएगा चालीस सत्रह, यहाँ से आपका सत्रह आ जाएगा। उसके बाद पैंतीस और सत्रह, ठीक है, उसके बाद मझला ब्रैकेट पैंतीस सत्रह बावन हो जाएगा, तो ये आपका तीन गुणा बावन प्लस सात होगा और ये आपका फोर होगा, तो ये आपका कितना आ जाएगा फोर प्लस तीन दूनी छः, पाँच तिया पंद्रह प्लस सात, तो ये आपका सात चार ग्यारह और एक सौ छप्पन आपका कितना हो जाएगा एक सौ सड़सठ, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट है, नल ए किसी टैंकी को 20 घंटे में भर सकता है और नल बी उसी टैंकी को 30 घंटे में भर सकता है। यदि दोनों नल एक साथ खोले जाते हैं तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? तो ए आपका 20 घंटे में भर रहा है, बी आपका 30 घंटे में भर रहा है, तो टोटल टोटल कैपेसिटी क्या हो जाएगी आपकी 60 मान लेते हैं, ठीक है, एलसीएम लेते हैं, तो 20 दूनी बीस तिया साठ और तीस दूनी साठ, ठीक है, ये आपकी इफिशियंसी होगी। एक साथ काम करना है, साठ ही भरना है, तो साठ बट्टे तीन प्लस दो यानी कि साठ बट्टे पाँच, साठ बट्टे पाँच और बारह पंचे साठ, तो यानी कि बारह घंटे लगेंगे एक साथ टैंकी भरने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो सेम डीआई है, तो यहाँ पे दिया गया 2017 में चार चार चारों विद्यालयों में दाखिल विद्यार्थियों की कुल संख्या का और 2018 में चारों विद्यार्थियों में दाखिल चारों विद्यालयों में दाखिल विद्यार्थियों की कुल संख्या का अनुपात है। तो 2017 में आपके टोटल कितने हैं आप देखेंगे 990 हैं, और 2018 में कितने हैं, 2018 में हमने निकाला था 1080 है, ठीक है, तो इसलिए आपको डीआई जो करनी है साइड में करनी है। एक बार आपने 1080 जोड़ दिया है तो दोबारा ना जोड़ना पड़े आपको, तो यहाँ से रेशियो क्या आ जाएगा नौ एकम नौ और नौ एकम नौ, नौ नौ, नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अठारह ग्यारह रेशियो बारह आ जाएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट भी आपका डीआई का है। तो यहाँ पे आपको क्या निकालना है, 2017 में विद्यालयों S1 और S2 का औसत दाखिला। तो आप देखेंगे S1 और S2 का औसत दाखिला क्या है दो हज़ार, 2017 में। तो 2017 में देखेंगे S1 और S2 का, तो 250, ये आपका कितना हो जाएगा 490 होगा, और 490 का औसत कितना हो जाएगा आपका दो, 245 है। और 2018 में S3 और S4 के औसत दाखिले का कितना प्रतिशत है, तो S3 और S4 देखेंगे यहाँ पे 150 और ये आपका कितना हो जाएगा 400, इसका औसत कितना हो जाएगा 2। तो यहाँ पे आपका कितना आएगा, कितना प्रतिशत है 245 बट्टे दो सौ। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये आपका 100% से भी ज़्यादा है, तो यहाँ पे 100% से भी ज़्यादा है, तो ये आपके ये क्वेश्चन गलत है, यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं होंगे यहाँ पे, ठीक है, 100% से। तो यहाँ पे पूछना क्या चाह रहा था, यहाँ पे ये पूछना चाह रहा था 200 245 का कितना प्रतिशत है, तो तब निकालेंगे तो तब आपका 81.63 आ रहा है। तो ये यहाँ पे जो एग्जाम में है ये आपका गलत क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे, यानी कि पूछा गया है। नेक्स्ट है, दो समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल 324 सेंटीमीटर स्क्वायर और 225 सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि छोटे त्रिभुज का शीर्षलंब 10 सेंटीमीटर है तो बड़े त्रिभुज के शीर्षलंब की ऊंचाई सेंटीमीटर में क्या होगी। तो आपके सिमिलर ट्रायंगल, सिमिलर ट्रायंगल है, तो यहाँ पे आपका एरिया का रेशियो आपको क्या दिया गया, A one upon A two क्या दिया गया आपको 324 अपॉन 325 दिया गया। तो इस साइड का रेशियो क्या होता है, इसका अंडर रूट हो जाएगा, ये अट्ठारह बट्टे अट्ठारह सॉरी अट्ठारह बट्टे पंद्रह होगा। तो ये रेशियो कितना हो जाएगा आपका, ये आप करेंगे तीन छः अठारह, तीन पंचे पंद्रह। तो यहाँ पे आपको छोटे त्रिभुज का शीर्षलंब दिया गया, ये आपका रेशियो है आपका छः रेशियो पाँच। तो शीर्षलंब आप पाँच की वैल्यू आपको दस दी गई है, यानी कि दो गुना है, तो ये भी आपका दो गुना होगा। बड़े त्रिभुज का शीर्ष लंब भी छः दूनी बारह, तो इसका आंसर आपका बारह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक वृत्ताकार बेलन की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर और इसकी ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर तो बेलन का आयतन घन सेंटीमीटर, तो बेलन का आयतन क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच. तो बाईस बट्टे सात, आर आपको दिया गया पाँच गुणा पाँच इंटू एच आपको चौदह, तो सात दूनी चौदह, पाँच पच्चीस पच्चीस दूनी पचास, बाईस गुणा पचास कितना हो जाएगा आपका बाईस पंचे एक सौ दस, ग्यारह सौ, ये आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट दिया गया दो स्पर्श रेखाएं एपी और AQ एक बाहरी बिंदु ए से ओ केंद्र वाले वृत्त पर खींची जाती हैं, जहां बिंदु पी और क्यू वृत्त पर स्थित है। यदि एपी 12 सेंटीमीटर है, PAQ 60 centimetre है, तो जीवा जीवा PQ की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो ये आपका दिया गया, ठीक है। तो ये आपका, ये है आपकी स्पर्श रेखा है, तो ये आपका P है, ये आपका Q है और ये आपका A है।
तो आपको ये बताना है, पी क्यू की लंबाई बतानी है। ये आपको स्पर्श रेखा ए पी की लंबाई 12 सेंटीमीटर है, ये आपकी 60 है, तो ये आपकी 12 स्पर्श है, तो ये भी आपकी 12 होगी क्योंकि स्पर्श रेखाएं दोनों बराबर होंगी। तो ये 12 है, ये 12 है, तो ये 12 है तो ये 60 ही है, तो ये भी आपका 60 होगा और ये भी 60 होगा, तो ये आपका समबाहु त्रिभुज हो गया, तो ये भी आपका 12 होगा। तो इसका आंसर आपका ए पी की लंबाई क्या आ जाएगी, सॉरी पी क्यू की लंबाई क्या आ जाएगी, जीवा की 12 सेंटीमीटर आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट दिया गया है, ठीक है, डी आई वही है, सेम डी आई है। दोनों वर्षों के लिए विद्यालय एस थ्री में दाखिल विद्यार्थियों की कुल संख्या, ठीक है, एस थ्री में कितने हैं आपके 350 हैं, और दोनों वर्षों के लिए विद्यालय एस टू में दाखिल विद्यार्थियों की कुल संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है। ठीक है, तो आपका 350 अपॉन आपको एस टू में निकालना है, तो यहाँ पे आपका 300, 200, 500, 600 हो जाएगा, तो कितना प्रतिशत है निकाल देंगे, 100 छक्का 600, और यहाँ से आपका छः पंचे तीस, पचास, छठे अड़तालीस, fifty eight point three three आ जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ए प्लस टू बी का whole square minus A minus two B का होल स्क्वायर का मान निकालना है। तो आप कह सकते हैं ए स्क्वायर, इसको ए मान लीजिए पूरा, A square minus B square का फॉर्मूला लगा दीजिए, ये आपका क्या होता है A plus B A minus B. ठीक है, तो यहाँ से आप इसे लगाएंगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, A plus two B, A plus two B plus A minus two B आ जाएगा, और यहाँ से आपका ये आपका A plus two B minus A और प्लस का टू बी हो जाएगा। तो यहाँ से आप देखेंगे टू बी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आपका ए, तो ये आपका two A into four B आएगा और ये आपका एट ए बी आ जाएगा। ठीक है, तो इसे करने का एक तरीका और है, ए और बी का मान आप क्या रख लीजिए, वन रख लीजिए। ए और बी का मान वन रखेंगे तो जल्दी हो जाएगा। ए और बी का मान वन रखेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ माइनस ये आपका एक आ जाएगा, तो यहाँ से आपकी वैल्यू आठ आ रही है। तो यही ए और बी का मान ऑप्शन में रखेंगे तो एक ही ऑप्शन है जिसमें आठ आएगा, वो आपका फोर्थ ऑप्शन है। ठीक है, दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। तो यहीं पर ये शिफ्ट खत्म होती है। अगर आपको ये मेरी मेहनत पसंद आ रही है, यानी कि मैं आपके लिए क्वेश्चन ढूंढ के ला रहा हूँ, सॉल्यूशन आपको दे रहा हूँ, तो आप इस वीडियो को शेयर करें, जिसको ज़रूरत होगी उसकी हेल्प करें, और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे भी मैं और भी शिफ्ट के पेपर का सॉल्यूशन लेके आऊँगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.